नमस्कार, मैं हूं अंजलि यादव, आप देख रहे हैं ek news24। गया अफीम विनष्टीकरण अभियान के तहत गया जिले के अति नक्सलीय प्रभावित क्षेत्र डुमरिया प्रखंड के क्षेत्र में अफीम के फसल को नष्ट किया गया। डुमरिया थाना क्षेत्र की काचर पंचायत अंतर्गत हुरमेट गांव में लगभग सात दशमलव पचासी एकड़ भूमि में लगी अफीम के फसल को प्रशासन द्वारा ट्रैक्टर चलाकर नष्ट किया गया। सुनिए पूरी खबर इस रिपोर्ट में। गया अफीम विनष्टीकरण अभियान के तहत गया जिले के अति नक्सली प्रभावित क्षेत्र डुमरिया प्रखंड क्षेत्र में अफीम का फसल नष्ट कर दिया गया। डुमरिया थाना क्षेत्र की काचर पंचायत अंतर्गत हुरमेट गांव में लगभग सात दशमलव पचासी एकड़ भूमि में लगी अफीम के फसल को प्रशासन द्वारा ट्रैक्टर चलाकर नष्ट किया गया। डुमरिया प्रखंड के bihar झारखंड की सीमा से सटे हुरमेट गांव में निजी भूमि में लगा सात दशमलव पचासी एकड़ भूमि में बड़े पैमाने पर लगी अफीम की फसल को एसएसबी उनतीसवीं वाहिनी सी कंपनी डुमरिया सुरक्षा बलों के जवानों व एक्साइज विभाग द्वारा तैयार फसल को नष्ट कर दिया गया। एक वनस्टीकरण अभियान में एक्साइज विभाग के नोडल अधिकारी प्रभात कुमार, डुमरिया थाना प्रभारी पवन कुमार सिंह, एसएसबी डुमरिया के इंस्पेक्टर राकेश कुमार, वन विभाग के अधिकारी दिनेश प्रसाद गुप्ता, डुमरिया अंचलाधिकारी कौसर इमाम, अंचल अमीन राजीव रंजन के अलावा काफी संख्या में एसएसबी के सुरक्षा बल व डुमरिया थाना की पुलिस मौजूद थी। तो आपको एक बार फिर से बताते चले कि गया अफीम विनष्टीकरण अभियान के तहत गया जिले के अति नक्सली प्रभावित क्षेत्र डुमरिया प्रखंड क्षेत्र में अफीम का फसल नष्ट कर दिया गया। वहीं डुमरिया थाना क्षेत्र की काचल पंचायत अंतर्राष्ट्रीय हुरमेट गांव में लगभग सात दशमलव पचासी एकड़ भूमि में लगी अफीम का फसल को प्रशासन के द्वारा ट्रैक्टर चलाकर नष्ट किया गया। डुमरिया प्रखंड के bihar झारखंड की सीमा से सटे हुरमेट गांव में निजी भूमि में लगा सात दशमलव पचासी एकड़ भूमि में बड़े पैमाने पर लगी अफीम की फसल को एसएसबी उनतीसवीं वाहिनी सी कंपनी डुमरिया सुरक्षा बलों के जवानों व एक्साइज विभाग द्वारा तैयार फसल को नष्ट कर दिया गया। वहीं एक वनस्टीकरण अभियान में एक्साइज विभाग के नोडल अधिकारी प्रभात कुमार, डुमरिया थाना प्रभारी पवन कुमार सिंह, एसएसबी डुमरिया के इंस्पेक्टर राकेश कुमार, वन विभाग के अधिकारी दिनेश प्रसाद गुप्ता, डुमरिया अंचलाधिकारी कौसर इमाम, अंचल अमीन राजीव रंजन के अलावा काफी संख्या में एसएसबी के सुरक्षा बल व डुमरिया थाना की पुलिस मौजूद थी। तो इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही जानकारी के लिए जुड़े रहे हमारे साथ ek news24। अगर आप हमारे इस वीडियो को यूट्यूब के माध्यम से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे इस वीडियो को Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।